Hello, I am doctor Dilpreet Bajwa. मैं एक ENT सर्जन हूँ और आज हम बात करेंगे एक बहुत सिंपल सी चीज़ के बारे में जिसको हम ear wax बोलते हैं, हिंदी में कान की मैल बोलते हैं। Ear wax या कान की मैल को मेडिकल टर्म्स में हम सेरुमेन बोलते हैं। ये एक तरीके का चिपचिपा पदार्थ है जो हमारे कान की आउटर स्किन बनाती है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हमारे मुंह में थूक बनाने की ग्रंथियां हैं, हमारी स्किन में पसीना बनाने की ग्रंथियां हैं, वैसे ही हमारे कान की स्किन के अंदर वैक्स या सेरुमेन बनाने के ग्लैंड्स रहते हैं। इन ग्लैंड्स का काम है कि ये हल्के हल्के चिपचिपा पदार्थ बनाते हैं। अब इस मैल या इस वैक्स का, का क्या काम होता है? अ, इसका काम होता है हमारे कान को बचा के रखना इन्फेक्शन से, फॉरेन ऑर्गेनिज्म से, कीड़े मकोड़ों से, कान को नमी देना ताकि कान खुश्क ना हो, कान में खुजली ना हो। तो ये बेसिक फंक्शंस होते हैं कान की मैल के। इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि जो कान की वैक्स है वो सिर्फ कान की आउटर स्किन बनाती है, जो बाहर की स्किन है सिर्फ वही वैक्स बनाती है। और हमारे कान एक सेल्फ क्लींजिंग ऑर्गन्स है, ये अपना ख्याल खुद रख सकते हैं, ये मैल को अपने आप साफ कर देते हैं। अब ये मैल कैसे साफ होती है? जब भी हम बात करते हैं, जब भी हम खाना खाते हैं, हम अपना मुंह चलाते हैं, तो जो हमारे ये जॉइंट की मूवमेंट होती है ऊपर नीचे, इसके साथ ही जो मैल है जो वैसे ही बाहर ही बनती है वो बाहर आ जाती है और उसको कुछ साफ सफाई की एक्चुअली में आवश्यकता होती नहीं है। अब कुछ लोगों को हैबिट होती है कि डेली नहाने के बाद में कान साफ करना है, ईयरबड से कान साफ करना है, तो ये करना अच्छी बात नहीं है क्योंकि जब आप कान के अंदर कोई भी चीज़ डालते हैं, चाहे वो ईयरबड हो जिसको हम सोचते हैं कि एक मेडिकल ग्रेड इक्विपमेंट है वो डाल सकते हैं, लेकिन ईयरबड भी कान में डालने से क्या होता है कि ये जो कान की मैल है ये आप अंदर की तरफ पुश कर देते हैं और जो आपकी बॉडी खुद ब खुद कोशिश कर रही है उसको बाहर निकालने की, वो और अंदर पुश हो जाती है। सेकेंडली, हमारे कान की जो कैनाल है वो सीधी नहीं होती है, कुछ लोगों की कैनाल थोड़ी टॉर्चुअस या टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है। तो जब आप ईयरबड कान में डालते हैं तो कान की मैल तो बाहर आती नहीं है, लेकिन कान की अंदर की स्किन में चोट पहुंच सकती है, उससे खून आ सकता है और ऑब्वियसली इन्फेक्शंस भी हो सकती है। तो ईयरबड का इस्तेमाल करना मैल निकालने के लिए रिकमेंडेड नहीं है। अगर आप हियरिंग एड यूजर्स हैं या आप बहुत देर तक ईयरफोन लगाते हैं तो ऐसे लोगों में ear wax automatically clean नहीं हो पाती है एंड इन that case आपको डॉक्टर के पास जाके कान की मैल साफ करवाने की जरूरत पड़ सकती है। अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा वैक्स बनती है तो आप over the counter wax dissolving दवाइयाँ मिलती हैं जो आप कान में डाल सकते हैं, बट रिकमेंडेशन यही है कि खुद से मैल को ना निकालें, डॉक्टर के पास जाके निकलवाएं। हाइड्रोजन पेरोक्साइड और ऐसी कोई एसिडिक चीज़ें कान में बिल्कुल ना डालें। कुछ टेक्निक्स होती हैं वैक्स कान में डालने की या कैंडल वैक्स कान में डालने की, वो बिल्कुल नहीं करें क्योंकि उससे आपके कान के पर्दे में चोट पहुंच सकती है। मैक्सिमम से मैक्सिमम तौलिए का कोना गीला करके आप कान में बाहर बाहर से साफ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा कान को किसी भी तरीके से साफ करने की आवश्यकता नहीं है, वैक्स निकालने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये एक प्रोटेक्टिव चीज़ है जो कानों को बचा के रखती है इन्फेक्शन से। अगर आपके कान में बहुत ज़्यादा वैक्स हो जाए तो कान ब्लॉक हो सकता है, कान में दर्द हो सकती है। In that case see an ENT specialist and get the wax removed. Thank you.